ओवेसी की खिलाब भाजपा ने उतारे हिंदुत वादी महिला जाने कौन है माधवी लता जिसे पार्टी ने हैदराबाद से दी टिकेट लोकसबच चुनाव के मद्य नजर भाजपा ने अपने उमीदवारों के पहली सूची जारी कर दी है पहली सूची में पार्टी ने प सबसे चर्चित सीट हैदराबाद से ए आई एमाईम अद्यक्ष असुदिन ओवेसी के खिलाफ एक महिला उमीदवार को उता रहा है इस सीट पर ओवेसी परिवार की साल 1984 से बादशाहत है पहले असुदिन के पिता सुल्तान 1984 से 2004 तक यहां से सांसद रहे उसके बाद 2004 से अ परसन है और वो हिंदुत का मुखरता से परचार करती है अस्पेटाल की चेर परसन होने के साथ वो सामाजिक कारें में वी एक्टिव रहती है माधवी के हिंदु धर्म को लेकर दिये भाशन आज भी लोगों के बीच चर्चा का विशे बहनी रहते हैं माधवी लोपा में साफ साफाई सिक्षा और स्वास्ति सवधाई नहीं है माधवी ने कहा कि मदर्सों में बच्चों को खाना नहीं मिल रहा है मंदिरों और हिंदु घरों पर अवैत कब्जा किया जा रहा है जिससे ठीक करना होगा पहली वार महिला उमीदवार पर दाउं भाश्पा ने ह वैसी को इसके गड़ में हराना आसान नहीं होने वाला है अब देखने के वाली बात यह होगी कि वैसी की गड़ में क्या हिंदु का चेहरा जीत पाएगा की नहीं